नमस्कार, मैं हूँ मनीषा झा। आस्था के इस प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर किसी व्यक्ति की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है तो उसे क्या उपाय करने चाहिए, आइए जानते हैं आचार्य मंगल पांडे जी से। आचार्य जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आचार्य जी, आजकल जो युवा है वो डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं। कुछ लोग हैं जो जिनकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं हो पाती है, तो आज के दिन उन्हें क्या उपाय करने चाहिए?
ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार भगवान सूर्य को हमारे ग्रहों में राजा बताया गया है। इस कोरोना काल के समय सभी युवा वर्ग के लोग और अन्य लोग भी विशेषतः अपने घर में बैठे-बैठे ज़्यादातर मानसिक तनावग्रस्त हो गए हैं और मानसिक रूप से ज़्यादा बीमार हो गए हैं। तो आइए मैं आज इस वीडियो में आपके लिए कुछ छोटे-छोटे ऐसे उपाय लेकर के आया हूं जिसके करने मात्र से आपकी मानसिक स्थिति बहुत ही हद तक ठीक हो जाएगी। विशेषतः रविवार के दिन सर्वप्रथम ब्रह्म मुहूर्त में जगने के पश्चात, अपना स्नान ध्यान करने के पश्चात एक लोटे में जल, विशेषतः वो लोटा तांबे का होना चाहिए, और उसमें एक लाल फूल और थोड़ा सा लाल चंदन डाल कर करके सर्वप्रथम भगवान सूर्य को अर्घ अवश्य प्रदान करें। इतना करने मात्र से आपके जीवन में, आपके मन के ऊपर बहुत ही अच्छा प्रभाव पड़ेगा। भगवान सूर्य हमारे शरीर में विशेषता आयु आरोग्यता को देने वाले हैं। अगर हम या कोई भी जातक लंबे समय से किसी कुष्ठ रोग से या अन्य बीमारियों से पीड़ित है तो उन्हें भी भगवान सूर्य की आराधना करनी चाहिए। भगवान सूर्य हमारे शास्त्र में रोग विनाशक देवता के नाम से जाने जाते हैं, हम उन्हें रोग विनाशक देवता भी कहते हैं। विशेष प्रकार से कहा गया है कि जो भगवान सूर्य हैं, प्रातःकालीन प्रत्येक दिन भगवान सूर्य का धूप लेने मात्र से हमारे शरीर में free of cost vitamin D की प्राप्ति होती है। हमारे चेहरे पे जो चमक है वो भी भगवान सूर्य नारायण की कृपा से प्राप्त होता है। कहा गया है कि बुढ़ापा में भी हमारा चेहरा वही रहता है, लेकिन उस पे धीरे-धीरे जो है झुर्रियाँ पड़नी शुरू हो जाती है। कहा गया है कि जिन भी व्यक्तियों को लंबे समय से अगर किसी प्रकार से बीमारी से पीड़ित है तो उन्हें भी भगवान सूर्य नारायण की आराधना करनी चाहिए। आजकल के जो युवा वर्ग की पीढ़ी है, बहुत ही कम समय से उनके आँखों पे चश्मा लग जाती है। तो अगर हमें चश्मा से शीघ्र अतिशीघ्र मुक्ति पानी है तो भगवान सूर्य नारायण को आप प्रत्येक दिन अर्घ देने के पश्चात उस जल को लेकर के अपने दोनों नेत्रों में स्पर्श करें। और मैं आपको एक छोटा सा भगवान सूर्य नारायण का लौकिक मंत्र बता रहा हूँ, उस मंत्र का स्मरण करते हुए आप तीन परिक्रमा करें और भगवान सूर्य नारायण को प्रणाम करें। इतना करने मात्र से आपके आँखों की जो ज्योति है वो परस्पर बढ़ती जाएगी और आपको चश्मा से शीघ्र अतिशीघ्र मुक्ति मिलेगी। आइए मैं आपको भगवान सूर्य नारायण का उस लौकिक मंत्र को बताता हूँ, जिसका आपको तीन बार उच्चारण करना है। ओम घृणी सूर्याय नमः, ओम घृणी सूर्याय नमः। इस मंत्र का आप ज़्यादा नहीं तो कम से कम तीन बार, अधिक से अधिक आप ग्यारह बार भी उच्चारण करके भगवान सूर्य नारायण को प्रणाम कर सकते हैं। इतना करने मात्र से आपके शरीर में भगवान सूर्य नारायण आयु आरोग्यता की प्राप्ति देंगे। अगर आपका भी मन स्थिर नहीं रह पाता, आपका भी मन क्षण प्रतिक्षण विचलित होता रहता है, कार्य क्षेत्र में, पढ़ाई में अगर आपका भी मन नहीं लग पाता है और धीरे-धीरे इस प्रकार से आप डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो इसके लिए भी भगवान सूर्य नारायण की आराधना करना, भगवान सूर्य नारायण को अर्घ प्रदान करना, सुबह सूर्योदय के समय के भगवान सूर्य नारायण की रोशनी का ताप लेना बहुत ही लाभकारी सिद्ध होगा। अगर आपका मन, आपकी मानसिक स्थिति ठीक नहीं है तो आप इस वजह से भी अपने कार्य क्षेत्र में मन नहीं लगा पाते हैं, अपने गृह में इस वजह से भी आपको अगर लोग अच्छा भी कहते हैं तो आपको ठीक नहीं लग पाता है। लोग आपके भलाई की भी बातें करते हैं लेकिन आप उसे सहज रूप से स्वीकार नहीं कर पाते हैं, सुन नहीं पाते हैं। तो इसका मुख्य कारण है हमारी कुंडली में, हमारे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हमारी कुंडली में राहु का खराब होना। और राहु जो है वो विशेषतः हमारे जीवन में मन को ही प्रभावित करता है, मानसिक स्थिति को ही कमजोर करता है। तो राहु को भी प्रसन्न करने के लिए भगवान सूर्य नारायण की आराधना बहुत ही लाभदायक सिद्ध होता है और लाभकारी होता है।
आचार्य जी, कौन सा ऐसा पाठ है या मंत्र है जिसके करने मात्र से मनवांछित फल की प्राप्ति होती है?
विशेषता आप भी अपने जीवन में भगवान सूर्य नारायण की अति कृपा पाने के लिए आप चाहें तो प्रत्येक दिन भगवान सूर्य को अर्घ करने, अर्घ देने के पश्चात आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं। या तो अगर आपका नेत्र ज्योति कमजोर है तो आप चक्षु स्तोत्र का पाठ कर सकते हैं, और नहीं तो आपको मैं वैदिक मंत्र बता रहा हूं, आप उस मंत्र का जितना अधिक से अधिक हो जप करें तो भी आपके ऊपर भगवान सूर्य नारायण शीघ्र अतिशीघ्र कृपा करते हैं और आपके शरीर के समस्त विघ्न व्याधियों को, समस्त अरिष्टों का शीघ्र अतिशीघ्र निवारण करते हैं।
आचार्य जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ में जुड़ने के लिए और इन तमाम जानकारियों को हमारे दर्शकों के साथ में साझा करने के लिए। तो आस्था के इस प्रोग्राम में फिलहाल के लिए इतना ही। आस्था से जुड़ी और भी तमाम जानकारियों के लिए बने रहिए ABNN NEWS के साथ। नमस्कार।